हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो IT stocks के बारे में, Wipro और Infosys के बारे में। कहाँ पर इनका बाइंग है, कहाँ सेलिंग आ रही है, क्या chart पैटर्न बन रहा है, तो इन सभी चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Wipro की। तो Wipro का जो हमारा डे फ्रेम डे फ्रेम का chart है, क्योंकि हम करते हैं swingtrading Analysis, और यहाँ पर और ज़्यादा सेलिंग आने वाली है। अगर हम इस chart को ध्यान से देखें तो लगभग 620 के राउंड से यहाँ पर एक ज़बरदस्त डाउनफॉल आना स्टार्ट हुआ था। यहाँ से देखिए, यहाँ पर डाउनफॉल आना स्टार्ट हुआ था, फिर थोड़ा सा रिट्रेस हुआ, फिर नीचे आया और अब एक रेंज बनाई, रेंज को अब इसने ब्रेक कर दिया है। तो अब इस स्टॉक में क्या होने वाला है, देखिए इसका जो सब पहले जब मैंने वीडियो बनाई थी तो मैंने कहा था कि अगर ये वाला लेवल टूटेगा तो इसका जो टारगेट है वो लगभग यहाँ तक आएगा, और वो हमारा आ गया है। हालांकि ये सेलर साइड का था तो इसलिए मैंने अवॉइड किया था कि आप इसमें बाइंग नहीं कर सकते, अगर आप बाइंग करेंगे तो आप यहाँ पे ट्रैप हो सकते हैं। तो अभी हमें क्या करना है, देखिए ये एक इसका जो ट्रेंड लाइन की एक स्ट्रॉन्ग support थी, इसको इसने तोड़ दिया और उसके बाद एक और support आ रही थी, आज इसने दो दिन पहले उसको भी तोड़ दिया, और अब जो कैंडल बनी है वो अपने एग्जैक्ट जो इसकी support थी जो अब resistance का काम करेगी वहां पर एग्जैक्ट इसने इन्वर्टेड हैमर बनाई है। सो, अभी यहाँ पर एक चीज़ तो क्लियर है कि यहाँ पर अभी हम बाइंग तो नहीं आने वाली है, लेकिन यहाँ पर सेलिंग का प्रेशर और बढ़ने वाला है। अब हमें क्या करना है, अब हमें वेट करनी है इस के ये जो स्टॉक है इसको यहाँ तक आने की, 348 के राउंड, 348 के राउंड अगर आता है, यहाँ पर कोई अच्छी कैंडल बनती है, हैमर टाइप, डोजी टाइप, यहाँ पर बुलिश एंगल्फिंग टाइप कैंडल बनेगी तो ही हम इसमें रिवर्सल की एंट्री प्ले करेंगे। हमारा जो पहला टारगेट आएगा तीन सौ सतासठ का, और उसके बाद हमारा जो सेकंड टारगेट होगा लगभग लगभग तीन सौ तिरासी का टारगेट आएगा। सो, फिलहाल अभी स्टॉक में कुछ भी नहीं है, ये बिल्कुल बेरिश ट्रैजेक्टरी में आ चुका है स्टॉक, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट अपने हाई से टूट चुका है और अभी भी इसमें डे बाय डे इसमें सेलिंग ही आ रही है। तो बस वेट कीजिए, जब यहाँ पर एक रिवर्सल आए। अभी इसमें कुछ नहीं है, कुछ भी बाइंग करने की जरूरत नहीं है आपकी, क्योंकि हम ट्रैप हो सकते हैं। हम अभी स्टॉक अब यहाँ पर आने देंगे, यहाँ पर अगर कोई अच्छी पैटर्न बनता है तो ही हम बाई करेंगे फॉर द टारगेट ऑफ 367, 380 और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 400 के टारगेट के लिए। बात कर लेते हैं Infosys की। तो ये स्टॉक भी अपना काफ़ी ज़बरदस्त रेंज के बीच में है। अगर आप यहाँ से ध्यान से देखें तो 19 फरवरी दो हज़ार उन्नीस नवंबर 2022 से लेकर आज तक ये स्टॉक एक ही रेंज में काम कर रहा है मोस्टली, वो है 1630 से लेकर 1364 तक। अब यहाँ पर अगर एक चीज ध्यान से देखें तो ये स्टॉक यहाँ से यहाँ पर आता है, यहाँ पे फिर यहाँ पर जाता है, यही इसका एक काम चल रहा है और इसी बीच में ही ये स्टॉक काम कर रहा है। अब इस स्टॉक में अब हम क्या कर सकते हैं, क्या हम इसमें रिवर्सल प्ले कर सकते हैं? यहाँ पर अब इसमें और ज़्यादा सेलिंग आ सकती है। देखिए अगर तो ये इस कैंडल के ऊपर काफ़ी अच्छी कैंडल बनी थी, इस कैंडल के ऊपर एक ग्रीन कैंडल क्लोज हो जाती आज वाली, तो हम इसमें श्योरली एक रिवर्स एंट्री लेते और हमारा जो पहला टारगेट, हमारा एक पहला टारगेट आता 1522 का और उसके बाद 1630 का जो टारगेट है वो हम देखने को देख सकते थे। लेकिन आज हुआ क्या, यहाँ पर स्टॉक बना कैंडल ऊपर की, लेकिन 14 के पास एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग आई और इसने अब इन्वर्टेड हैमर टाइप कैंडल बना दी है। तो अब हमें क्या करना है, देखिए अब हम इस स्टॉक का वेट करेंगे और ज़्यादा गिरने का। ये देखिए इस स्टॉक ने ऐसे काम किया है। अब इस स्टॉक को हम यहाँ पर बाइंग करने की कोशिश करेंगे 1311 के पास। अगर तो यहीं पर कोई अच्छी कैंडल बन गई ठीक है, अदरवाइज अब मुझे लगता नहीं कि यहाँ पर कैंडल बनने वाली है। हम यहाँ इसको यहाँ पर आने का वेट करेंगे और उसके बाद फिर हम प्ले करेंगे यहाँ पे रिवर्सल। रिवर्सल का पहला टारगेट छोटा होगा क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग अब सपोर्ट है जो कि बाद में resistance का काम करेगी। तो हमारा जो पहला टारगेट होगा ते-, 1366 का टारगेट होगा, उसके बाद हम हमारा 1480 का टारगेट, उसके बाद 1540 और उसके बाद 1630 का जो टारगेट है वो हम देख सकते हैं। तो फिलहाल इस स्टॉक में भी अभी बाइंग करने की जरूरत नहीं क्योंकि I.T sector अभी बिल्कुल सेलिंग में है, क्योंकि लास्ट ईयर I.T selling में सबसे ज्यादा बूम आया था, सबसे ज्यादा जो बाइंग हुई थी वो I.T sector में हुई थी, लेकिन इस बार जो सभी लोग हैं अपनी पोजीशंस हल्की कर रहे हैं, तो इसलिए हमें वेट करनी है। इस स्टॉक को हम 1311 के आसपास आएगा तो ही हम खरीदेंगे, अदरवाइज अभी फिलहाल हम इस स्टॉक को नहीं खरीदने वाले हैं। और अगर यहाँ पर कोई अच्छा पैटर्न बन जाता है, कोई अच्छी कैंडल बन जाती है, हम 1311 का ऐसा लगाएंगे, यहाँ पर एंट्री करेंगे, हमारा जो पहला टारगेट आएगा 1520, उसके बाद 1630 का जो टारगेट है वो हम देख सकते हैं। तो I hope दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को कमेंट लाइक शेयर जरूर किया कीजिए, इससे मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता रहता है और आने वाले टाइम में मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आता रहूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम अगली वीडियो में।